नमस्कार। अगर हम कोई चीखने चिल्लाने वाला न्यूज़ चैनल होते तो एकदम चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर, ना सिर्फ न्यूज़ चैनल की तरह बल्कि कभी कभी हमारे प्रधान सेवक भी कर देते हैं कि मैंने ये किया, मैंने वो किया। अगर हम प्रधान सेवक होते या हिंदी का कोई न्यूज़ चैनल होते तो चिल्ला चिल्ला कर बोलते द वायर के कार्यक्रम जनगण मन की बात का असर, वित्त मंत्री ने तीन दिन बाद अपना मुंह खोला और वो बोले। लेकिन हम जानते हैं कि मतलब हमेशा जब भी कोई संकट की घड़ी आती है तो लोग, ये जो ऊपर वाले लोग हैं, ये दुबक जाते हैं, ये चुप हो जाते हैं, इधर उधर हो जाते हैं, जूनियर्स को आगे कर देते हैं बोलने के लिए। बहरहाल अरुण जेटली वित्त मंत्री जो हमारे हैं, उन्होंने कल बात करी, कल वो बोले करीब चार पाँच दिन बाद, दो दिन तो वो सऊदी अरेबिया में थे, कायदे से उनको बोलना चाहिए था। प्रधान सेवक अभी तक चुप हैं। चौदह फरवरी 2018 को 11,400 करोड़ का नीरव मोदी केस सामने आया। अब इसको नीरव मोदी केस क्यों कहा जा रहा है? IT minister जो रविशंकर प्रसाद है, उन्होंने तो एतराज़ जताया कि छोटा मोदी कहा जा रहा है। कुछ टेलीविज़न चैनल्स ने मोदी शब्द हटा दिया, सिर्फ नीरव शब्द का इस्तेमाल करना शुरू किया कि नीरव अमेरिका में या नीरव बेल्जियम में, जैसे नीरव कोई गोद लिया बच्चा हो या छोटा भाई हो। बहरहाल सवाल हमारा ये है कि मेहुल चौकसी का नाम क्यों नहीं लिया जा रहा? जो सीबीआई की एफआईआर है उसमें ये 11,400 करोड़ या 11,300 करोड़ का जो अमाउंट है उसमें से मुश्किल से कुछ हंड्रेड, कुछ सैकड़े ही, मतलब 380 करोड़ का ये नीरव मोदी के नाम जाता है, बाकी मेहुल चौकसी के नाम जाता है। मेहुल का नाम क्यों नहीं लिया जा रहा, मेहुल भाई का, जैसे प्रधान सेवक ने कहा था? ये भी सोचने की बात है। बहरहाल अरुण जेटली जब बोले तो उन्होंने सबको सबक दिया, ये लेसन दिया, बजाय इसके कि ज़िम्मा खुद लें, वित्त मंत्री होने के नाते पहले चुप रहे, ज़िम्मा लेने के बजाय उन्होंने दूसरों को नसीहत दी। नसीहत किस किस को दी? पंजाब नेशनल बैंक के मैनेजमेंट को, उसके इंटरनल और External Auditor जो होते हैं, जो ऑडिट करते हैं, जो निगाह रखते हैं, बाहर वाले भी होते हैं ऑडिटर, अंदर वाले भी होते हैं, और चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को नसीहत दी, और उसके बाद कुछ ऐसी सुपरवाइजरी एजेंसीज को नसीहत दी जिनके नाम उन्होंने नहीं लिए कि इन्होंने गलतियां की हैं, इनको आत्ममंथन करना चाहिए, जैसे कि इनको बीजेपी की तरह चिंतन शिविर लगाना चाहिए या आत्ममंथन करना चाहिए। अगर आपसे यही सुनना था वित्त मंत्री महोदय, नसीहत ही सुननी थी, तो हमसे भी एक नसीहत ले लीजिए। कृपया वित्त मंत्रालय का नाम भी इस लिस्ट में शामिल कर लीजिए, जो नोडल एजेंसी है।
और इस नाम को शामिल करने के लिए कि वित्त मंत्रालय को ध्यान रखना चाहिए, आप ये प्रार्थना या अपील कर सकते हैं वित्त मंत्री से, उनका नाम अरुण जेटली है। मतलब जो आपका अपना मंत्रालय है जिसके तहत ये सब कुछ आता है, आप उनको नसीहत दे रहे हैं कि आत्ममंथन करो, और बिजनेसमैन तो नसीहत दे रहे हैं कि कुछ प्रैक्टिसेस अच्छी नहीं हैं। आप अपने दामन पर, हाँ, बिल्कुल अपने दामन को उजला रखना चाहते हैं परमहंस की मुद्रा की तरह। जिम्मेदारी आपकी बनती है, प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, प्राथमिकता। आप ये नहीं कह सकते कि बैंक का अंदरूनी मामला है, जैसे आपके एक जूनियर ने कहा था, मेरे ख्याल प्रकाश जावड़ेकर थे, कि ये तो बैंक का मामला है, इसमें सरकार का क्या। बिल्कुल वैसे ही जैसे उन्होंने उस वक्त भी कहा था कि चार जजेस सुप्रीम कोर्ट के, अगर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है तो ये जुडिशरी का आंतरिक मामला है। अरे कॉलेजियम सिस्टम जो था उसको हटाने के लिए सरकार का मामला हो जाता है, वैसे नहीं होता। तो जहाँ जहाँ ज़रूरी है वहाँ वहाँ नसीहत दीजिए। और मेरा आपसे अनुरोध है, नसीहत भी नहीं है, कि आप वित्त मंत्रालय को भी नसीहत दीजिए, उनसे कहिए कि वो चौकस रहें, चाक चौबंद रहें। रिज़र्व बैंक को आपने कुछ नहीं कहा क्योंकि रिज़र्व बैंक बेचारा अभी तक नोटबंदी के नोट गिन रहा है, अभी तक फिगर सामने नहीं आई है। मतलब ये भी इनकी एक एफिशिएंसी, इनकी काबिलियत, सरकार चलाने की, मंत्रालय चलाने की काबिलियत का एक नमूना है, एक उदाहरण है। उन्होंने कहा है कि बैंक के जो बाहर वाले ऑडिटर्स और अंदर वाले ऑडिटर्स होते हैं वो इस फ्रॉड को पकड़ नहीं पाए, हम्म, जो सात साल से चल रहा था। तो सात साल में से चार साल तो आपकी सरकार रही, तो जिम्मेदारी आप पर भी आती है, नहीं आती? नैतिक जिम्मेदारी नाम की भी कोई चीज़ होती है, नहीं होती? बहरहाल ये भी कहा lenders were unable to check who amongst them were delinquent, कि जो पैसा दे रहे थे वो चेक नहीं कर पाए कि कौन-कौन लोग ऐसे हैं जो वापस नहीं करेंगे ये कर्जा। चपत लग चुकी है, 11,300 करोड़ एक फिगर है, 14,000 दूसरी फिगर है, 20,000 करोड़ तीसरी फिगर है, अभी और भी फिगर सामने आ रही हैं। 488 और ऐसे अकाउंट हैं जो एन पी एस की कगार पर हैं और हज़ारों की तादाद में ऐसे अकाउंट्स हैं जो विलफुल डिफ़ॉल्टर्स हैं, हज़ारों की तादाद में है वो, उनकी पूरी लिस्ट है, उसको गिनने के लिए मतलब और दिखाने के लिए हमें शायद आधा दिन लग जाए, वो भी हमारे पास हैं। बहरहाल साथ में जेटली साहब ने थोड़ा सा नमक भी जले पे रगड़ दिया, ज़ख्म पे नमक भी रगड़ दिया, ये कहकर and also there is an important challenge where the supervisory agencies are now to introspect.
As what are the additional mechanism they have to put in place to ensure that stray cases don't become a pattern again. जो एजेंसीज हैं सुपरवाइजरी एजेंसीज उनको ख्याल रखना होगा कि और नए नए सिस्टम कैसे पैदा करें और नए तरीके कैसे बनाएँ कि स्ट्रे केसेस इक्का दुक्का ऐसे केस दोबारा ना बन जाए। ये इक्का दुक्का केस नहीं है। आपके लाखों करोड़ तो एनपीएज हैं। दो लाख और ग्यारह हज़ार करोड़ तो आप बैंकों को दे रहे हैं हमारा पैसा, ताकि बैंक खड़े होकर उन्हीं को ही वापस लोन दे सके। चार सौ अठासी का मैंने एक और ज़िक्र किया था, उससे पहले हज़ारों का भी ज़िक्र कर चुका हूँ। तो ये स्ट्रे केस नहीं है। स्ट्रे केस कह के कि मतलब इक्का दुक्का केस है तो एबरेशन है, इसे रफा दफ़ा नहीं किया जा सकता। आपने ऐसी कोशिश पहले भी की थी वित्त मंत्री जी। आपको मैं कोट कर रहा हूँ, सन 2014 में स्टेट टूरिज्म मिनिस्टर्स की कॉन्फ्रेंस थी, तो आप नए नए आए थे, तब आपने कहा था one small incident of rape in Delhi. ये निर्भया केस था जिसको आपने one small incident of rape in Delhi, one small incident of rape रफा दफा करना है कि one small incident of rape in Delhi advertised world over, जैसे कि उसका प्रचार किया गया हो, जैसे कि अपने आप में बहुत बड़ी घटना ना हो, खबर ना हो, प्रचार हो। Advertised world over is enough to cost us billions of dollars in terms of lower tourism. हमें करोड़ों अरबों रुपए का नुकसान हुआ, जो छोटा सैलानी आता है उसने आना बंद कर दिया। Jaitley had said while addressing a conference of state tourism ministers in 2014. He later clarified, बाद में उन्होंने कहा कि उनका कमेंट जो था, one incident like the Nirbhaya gang rape had cost the country millions of dollars as something that has been misunderstood. कि जो उनका कमेंट था निर्भया रेप केस पर कि वन स्मॉल इंसिडेंट ऑफ रेप, उसको गलत समझा गया। शुक्र है उन्होंने ये नहीं कहा कि तोड़ा मरोड़ा गया। आजकल तो कोई भी छुट भैया नेता भी उठकर कहता है मेरा बयान तोड़ा मरोड़ा गया, खुद टीवी पे बोल रहा है, बाद में जब कोट करते हैं तो कहते हैं तोड़ा मरोड़ा गया। जेटली साहब कहते हैं कि I regret, अब रिग्रेट एंड अपोलोजाइज दोनों में फ़र्क है, मैं इस पर भी आता हूँ। I regret that some word that I used was construed as insensitive. मुझे खेद है कि कोई एक ऐसा लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल किया जिसको संवेदनहीन माना गया, लेकिन मेरी वो नीयत नहीं थी। I have always been very outspoken about issues relating to crime against women. मैंने हमेशा महिलाओं के हक में बात करी है, उनके ख़िलाफ़ जो अपराध होते हैं उनके ख़िलाफ़ बोला हूँ मैं। I am very sensitive to these issues myself, मैं खुद बड़ा संवेदनशील हूँ। I regret that some word, अब रिग्रेट और अपोलोजाइज दोनों में फ़र्क है। रिग्रेट होता है, मुझे खेद है कि आपको बुरा लगा, that's it. और दूसरा है, मैं माफ़ी मांगता हूँ कि मेरी वजह से आपको बुरा लगा। माफ़ी मांगना एक बात है और ये कहना कि it's your problem, आपको तकलीफ़ पहुंची, मुझे खेद है, I regret the fact कि आपको तकलीफ़ पहुंची, मैं अपने शब्द वापस नहीं ले रहा हूँ। बहरहाल वापस आते हैं, जेटली साहब ने इतने दिन बाद मुंह खोला है तो हमारा फ़र्ज़ बनता है ये सब बताना। हम बस यही चाहेंगे कि जो जो उन्होंने नसीहतें दी हैं, रिजर्व बैंक को छोड़कर, अपने मंत्रालय को छोड़कर बाकी सबको नसीहत दे दी, सबको उनकी हकीकत बता दी। हमारी यही आपसे इल्तिजा है, आपसे अनुरोध है और आपको नसीहत भी है कि वक्त रहते वित्त मंत्रालय को भी इसमें शामिल करें, क्योंकि नोडल मंत्रालय वही है, धुरी वही है, सब बैंकों के ऊपर की धुरी वही है। रिजर्व बैंक तो बिजी है नोट गिनने में, ठीक है, वित्त मंत्रालय को भी शामिल कीजिए। इस पूरा जो स्कैम सामने आया है 11,300 करोड़ का, जो भी बहुत बढ़ रहा है आगे, सब बहुत बड़ा स्कैम है ये, इसमें वित्त मंत्रालय अपना पल्ला नहीं झाड़ सकता और वित्त मंत्रालय शामिल हो इस सूची में, इसके लिए आप वित्त मंत्री उनको एक अर्जी दीजिए, उनसे दरख्वास्त कीजिए। वित्त मंत्री का नाम अरुण जेटली है। देख रहे थे जनगण मन की बात। हम आपसे एक बार फिर इल्तिजा करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे कि आप यूट्यूब पर हमारे जो चैनल है उस पर सब्सक्राइब का बटन दबाइए, साथ में घंटी बनी हुई है, घंटी को दबाइए ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड हो आपको खुद ब खुद सूचना उसकी मिल जाए।